नमस्कार दोस्तों, आज हम अपनी इस वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे Railway Group D 2021 एग्जाम के लिए। तो जो भी एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हो सकते हैं आपके Railway Group D Exam के लिए, आज हम उनको इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जो भी टॉपिक्स के ऊपर group d में एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं वही टॉपिक्स के ऊपर हमने इस वीडियो में क्वेश्चन डाले हैं। तो ये सभी क्वेश्चन रिपीटेड क्वेश्चंस हैं जो कि एग्जाम्स में बार-बार पूछे जाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, Meenakshi temple is located in which state of India. तो मीनाक्षी टेम्पल जो है, जिसको कि मीनाक्षी अमन टेम्पल के नाम से भी जाना जाता है, ये इंडिया की कौन सी स्टेट में है? तो हमारा आंसर हो जाएगा तमिलनाडु। तमिलनाडु में जगह रहेगी मदुरई, वहां पे हेडक्वार्टर रहेगा मीनाक्षी अमन टेम्पल का। तो टेम्पल से रिलेटेड भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं जो कि एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, तो आप उनको ज़रूर स्टडी करें। टेम्पल्स की जो सेपरेट वीडियो रहेगी वो हमने अपने चैनल पे ऑलरेडी अपलोड कर दी है, जिसको कि आप ऊपर आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं। साथ ही उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड कराया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Who is the current MSME minister of India. तो एमएसएमई जो होती है, जो एमएसएमई मिनिस्ट्री है, उसके जो करंट टाइम में मिनिस्टर हैं वो कौन रहेंगे? तो हमारा आंसर हो जाएगा नितिन गडकरी। नितिन गडकरी जो है ये अभी करंट टाइम में एमएसएमई मिनिस्टर रहेंगे इंडिया के। अगर एमएसएमई की बात करी जाए तो एमएसएमई की फुल फॉर्म क्या होती है? तो micro small and medium enterprises जो रहेगी ये फुल फॉर्म होती है एमएसएमई की। तो ये भी ध्यान रखना है आपको। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Fourth Khelo India Youth Games 2021 are going to held in. तो चौथा एडिशन जो होगा खेलो इंडिया यूथ गेम्स का, जो कि होने वाले हैं 2021 में, ये कौन सी स्टेट में होंगे? तो हमारा आंसर हो जाएगा हरियाणा। तो हरियाणा जो स्टेट रहेगी ये होस्ट करने जा रही है चौथा खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021 में। जो खेलो इंडिया यूथ गेम्स होते हैं इसका एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है एग्जाम्स में, तो ये भी इंपॉर्टेंट रहता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, In which session Indian National Congress split into two parts, moderates and extremist. तो ये हम काफ़ी टाइम से डिस्कस करते हुए आ रहे हैं। इंडियन नेशनल कांग्रेस जो होता है उससे रिलेटेड काफ़ी क्वेश्चंस बनते हैं। तो इंडियन नेशनल कांग्रेस जो रहेगी ये दो पार्ट में डिवाइड हो गई थी, एक तो पार्ट था मॉडरेट्स और एक था एक्सट्रीमिस्ट। तो ये जो डिवीजन हुआ था ये कौन से सेशन में हुआ था या कौन से ईयर में हुआ था? तो हमारा आंसर हो जाएगा सूरत सेशन ऑफ 1907। तो सूरत सेशन जो हुआ था 1907 में, उसमें जो इंडियन नेशनल कांग्रेस थी वो दो पार्ट में बट गई थी, एक पार्ट था मॉडरेट्स और एक पार्ट था एक्सट्रीमिस्ट। तो ये आपको ध्यान रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Shinzo Abe awarded which of the following award in 2021? तो शिंजो अबे जो कि जापान के फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर हैं, इनको कौन से भारतीय अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो ये क्वेश्चन आपको पता होगा, हमने पीछे ही डिस्कस करा था अपने पद्म अवार्ड्स की वीडियो में। तो हमारा आंसर हो जाएगा पद्म विभूषण। तो पद्म विभूषण जो होता है, जो पद्म अवार्ड्स होते हैं उसमें हाईएस्ट ऑनर होता है पद्म विभूषण, और इंडिया का सेकंड हाईएस्ट सिविलियन ऑनर होता है। तो इससे किसको सम्मानित किया गया है? तो शिंजो अबे जो रहेंगे इनको सम्मानित किया गया है 2021 में पद्म विभूषण अवार्ड से। टोटल सात लोग हैं जिनको पद्म विभूषण मिला है 2021 में, उसको आप जरूर देखें। फिर पद्म भूषण जो है ये टोटल मिला है दस लोगों को। पद्म श्री जो होता है ये टोटल 102 लोगों को दिया गया है। तो ये जो नाम रहते हैं ये मोस्ट इंपॉर्टेंट रहते हैं। पद्म अवार्ड्स की सेपरेट वीडियो हमारे चैनल पे ऑलरेडी अपलोड हो चुकी है, जिसमें सारे अवार्डीज जो रहेंगे वो आपको बताए गए हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, What is the chemical formula of sugar? तो शुगर जो होता है, चीनी जो होती है, उसका केमिकल फॉर्मूला क्या होता है? तो केमिकल फॉर्मूला और केमिकल नेम के ऊपर एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है group d के एग्जाम में। तो शुगर का केमिकल फॉर्मूला क्या होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा C twelve H twenty two O eleven. C twelve H twenty two O eleven जो होता है ये केमिकल फॉर्मूला होता है शुगर का। Mangalyaan one was launched on, तो मंगलयान वन जो है जिसको कि मॉम के नाम से भी जाना जाता था, मार्स ऑर्बिटिंग मिशन जिसको बोलते हैं, ये कौन सी व्हीकल के थ्रू लॉन्च करा गया था? तो P S L V C twenty five जो व्हीकल है उसका यूज करा गया था मंगलयान वन को लॉन्च करने में। और आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि सबसे चीपेस्ट जो सैटेलाइट या फिर जो व्हीकल जो भी लॉन्च करा गया था इंडिया के द्वारा या फिर किसी भी कंट्री के द्वारा, उसका क्या नाम रहता है? तो मंगलयान जो है ये सबसे चीपेस्ट रहेगा, जो कि जिसका जो खर्चा बैठा था वो बैठा था बारह रुपये पर किलोमीटर का। तो ये ध्यान रखना है आपको, ये क्वेश्चन भी एग्जाम में डायरेक्ट पूछा जाता है। तो मंगलयान वन जो लॉन्च करा गया था कब करा गया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा फाइव नवंबर 2013। फाइव नवंबर 2013 को लॉन्च करा गया था मंगलयान वन को। Gafa is a dance related to which state of India? तो गाफा जो होता है कौन सी स्टेट से रिलेटेड रहेगा डांस? तो हमारा आंसर हो जाएगा महाराष्ट्र। तो महाराष्ट्र जो स्टेट रहेगी वहां का एक इंपॉर्टेंट डांस रहता है गाफा। और जो तमाशा होता है, तमाशा जो डांस होता है वो भी महाराष्ट्र का होता है। फिर लवानी जो डांस होता है जो कि हमने कल डिस्कस करा था वो भी महाराष्ट्र स्टेट से ही रिलेटेड है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, PM Narendra Modi is awarded Legion of Merit award 2020 of which country? तो लीगन ऑफ मेरिट अवार्ड जिससे 2020 में नरेंद्र मोदी जो है प्राइम मिनिस्टर जो है भारत के, उनको सम्मानित किया गया है। तो ये कौन सी कंट्री का अवार्ड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा अमेरिका। तो अमेरिका का हाईएस्ट सिविलियन ऑनर जो होता है वो रहेगा लीगन ऑफ मेरिट अवार्ड, जिससे 2020 में नरेंद्र मोदी को सम्मानित किया गया है।
Monuments of Hampi are located in which state? तो मॉन्यूमेंट्स ऑफ हम्पी जो है ये कहाँ पे लोकेटेड है, कौन सी स्टेट में है? तो हमारा आंसर हो जाएगा कर्नाटका। कर्नाटका जो स्टेट रहेगी वहां पे लोकेटेड है गोल गुंबज भी, जो कि एग्जाम में पूछा जाता है, और साथ ही साथ मॉन्यूमेंट्स ऑफ हम्पी जो है ये भी लोकेटेड है कर्नाटका स्टेट में। Who is the author of the book the struggle in my life? The struggle in my life जो बुक है ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो ऑथर्स एंड बुक्स जो रहेंगी ये भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा, एक क्वेश्चन ज्यादातर हर शिफ्ट में पूछा जाता है group d की। तो स्ट्रगल इन माई लाइफ जो बुक रहेगी ये किसके द्वारा लिखी गई? तो हमारा आंसर हो जाएगा नेल्सन मंडेला। नेल्सन मंडेला जो है इनकी बायोग्राफी रहेगी the struggle in my life. Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana was launched on. Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana कौन सी डेट को लॉन्च करी गई थी? तो हमारा आंसर हो जाएगा 28 अगस्त 2014। 28 अगस्त 2014 में लॉन्च करा गया था प्रधानमंत्री जनधन योजना को। Rajaji national park is located in which state of India? अब दोस्तों जितने भी नेशनल पार्क्स होते हैं आप उसको भी ज़रूर स्टडी करें। जितने भी टॉपिक्स हो सकते हैं, जो भी हमने टॉपिक डिस्कस करे हैं, सभी की सेपरेट वीडियो आपको हमारे चैनल पे प्रोवाइड कराई जा चुकी है, तो आप सारी वीडियोस देखें जिससे कि आपको हर एक टॉपिक अच्छी तरीके से तैयार हो जाए। तो राजाजी नेशनल पार्क जो रहेगा ये कौन सी स्टेट में है? तो हमारा आंसर हो जाएगा उत्तराखंड। उत्तराखंड जो स्टेट रहेगी वहां पे लोकेटेड है Rajaji national park. Where is the headquarter of SAARC located? तो सार्क जो ऑर्गेनाइजेशन है इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? सार्क की फुल फॉर्म आपको याद रखनी है, South East Asian Association for Regional Corporation. ये जो रहेगी ये फुल फॉर्म होती है सार्क की। तो हेडक्वार्टर कहाँ रहेगा? तो हमारा आंसर हो जाएगा काठमांडू, नेपाल। तो काठमांडू जो भी कैपिटल है नेपाल की, वहां पे हेडक्वार्टर है सार्क ऑर्गेनाइजेशन का। आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि चाइना जो है वो मेंबर है सार्क ऑर्गेनाइजेशन का या फिर नहीं, तो सार्क का मेंबर नहीं है चाइना। इंडिया जो है वो मेंबर कंट्री रहेगा सार्क का। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Which day is celebrated on 9 January every year? तो हर साल 9 जनवरी को कौन सा दिन होता है जो कि सेलिब्रेट करा जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा एनआरआई डे। एनआरआई डे जो होता है ये हर साल 9 जनवरी को सेलिब्रेट करा जाता है। अब एनआरआई डे जो होता है इसको प्रवासी भारतीय दिवस के नाम से भी जाना जाता है। अब ये जो होता है ये पूछा जाता है कि ये 9 जनवरी को ही क्यों सेलिब्रेट करा जाता है। तो 9 जनवरी 1915 को महात्मा गांधी साउथ अफ्रीका से भारत वापस आए थे, इसलिए इस डेट को हम एनआरआई डे के रूप में मनाते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Which of the following is not a bone found in ears? तो हमारे ईयर में जो हमारे कान होते हैं, हमारे एक कान में तीन हड्डियां प्रेजेंट होती हैं, तो इसमें से कौन सी हड्डी रहेगी जो कि हमारे कान की हड्डी नहीं है? तो हमारा आंसर हो जाएगा फीमर। फीमर जो होती है ये ह्यूमन बॉडी की सबसे लंबी बोन होती है, जिसको कि थाई बोन के नाम से भी जाना जाता है, और ये हमारी थाई में प्रेजेंट होती है।
ईयर बोन्स जो रहेंगी वो रहेगी मेलस, इंकस और स्टेपल्स। स्टेपल्स जो होती है, जिसको कि स्टेप्स भी बोलते हैं, ये सबसे छोटी हड्डी होती है जो कि हमारे कान में प्रेजेंट होती है। तो ये तीनों नाम जो रहते हैं, जो ईयर बोन्स होती हैं तीनों, ये एग्जाम्स में पूछ ली जाती हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Who was the founder of Swaraj party? Swaraj जो पार्टी थी ये किसके द्वारा फाउंड करी गई थी? तो हमारा आंसर हो जाएगा मोतीलाल नेहरू। मोतीलाल नेहरू के द्वारा फाउंड करा गया था स्वराज पार्टी को। इन्होंने किसके साथ मिलकर करी थी? तो चितरंजन दास के साथ मिलकर मोतीलाल नेहरू ने स्वराज पार्टी की फाउंडेशन रखी थी। Which is the only organ in the human body that can regrow and regenerate? तो हमारा बॉडी का कौन सा पार्ट होता है जो कि दोबारा ग्रो कर सकता है या फिर दोबारा जनरेट हो सकता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा लीवर। तो लीवर जो होता है हमारा बॉडी का एक ऐसा पार्ट होता है जो कि अपने आप जो हमारा ऑर्गन होता है ये रीग्रो भी हो सकता है और रीजनरेट भी हो सकता है, और ये इकलौता पार्ट होता है हमारी बॉडी में ऐसा जो कि रीग्रो रीजनरेट होता है। तो ये आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Who among these designed the Statue of Unity? तो स्टैचू ऑफ यूनिटी जो है जिसकी लंबाई रहेगी 182 मीटर, कहाँ पे लोकेटेड है? तो गुजरात में लोकेटेड है। किसको डेडिकेटेड है? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल को डेडिकेटेड रहेगा, जो कि सबसे बड़ा स्टैचू रहेगा दुनिया का। ये किसके द्वारा बनवाया गया, किसने डिजाइन करा है? तो हमारा आंसर हो जाएगा राम वी सुतर। राम वी सुतर जो है इनके द्वारा डिजाइन करा गया है स्टैचू ऑफ यूनिटी को। तो ये भी क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट रहता है। Which of the following is located in Tamil Nadu? तो इनमें से कौन सा डैम रहेगा जो कि लोकेटेड है तमिलनाडु स्टेट में? तो हमारा आंसर हो जाएगा मितुर डैम। मितुर डैम जो है ये एक डैम रहेगा जो कि लोकेटेड है तमिलनाडु स्टेट में। तो ये आपको जरूर ध्यान रखना है। अगर नागार्जुन सागर डैम की बात करी जाए तो ये कहाँ पे लोकेटेड है? तो ये लोकेटेड है तेलंगाना स्टेट में। अगर मालमपुजा डैम की बात करी जाए तो ये डैम रहेगा केरला स्टेट का, और अगर तुंगभद्रा डैम की बात करी जाए तो ये रहेगा कर्नाटका स्टेट का। तो ये चारों ही इंपॉर्टेंट रहते हैं, एग्जाम्स में पूछ लिए जाते हैं। तो दोस्तों ये हमारी वीडियो का आखिरी क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और जितने भी टॉपिक्स रहेंगे जिनके ऊपर एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जाते हैं उन सभी की सेपरेट वीडियो आपको ऊपर आई बटन पे क्लिक करके मिल जाएगी। साथ ही उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड कराया गया है, तो आप उन वीडियोस को भी ज़रूर देखें। उन सभी का मेन फोकस रहेगा rrb group D exam पे। धन्यवाद दोस्तों।